और इतना सुन्दर नजारा था रास्ते का लवरक्ष जो शेव और पारवती के रूप में यहां विराजमान है तो यहां जागेश्वर में विवहा पिक्चर की भी शूटिंग होई थी तो ऐसा कहा जाता है कि अगर बदिया ब्लूकल जब नीचे आ जाएगा तो एक लिए आ पहुंच गहें है जागेश्वर से लगवक तीन किलो मीटर दूर है और यह मोंड है यहां से हम यहां तक छोड़ा था अल्मोरा यहां तक चोड़ा था यह वाहली टैकि отк मिले जाएगी जागेश्वर जो यह रास्ता है यहां से लगवक्त 3.2 किलो मीटर है और यह यहां से वियू है बहुत सुंदर सुंदर वियू देखते हुए हम आए है अलमुडा से जागेश्वर तक दूप ठीक ठाक है लेकिन फिर भी ठंड का हैसास हमें हो रहा है तुबह हम थोड़ा जल्दी उड़ गए थे और नहां दोके थोड़ा बहुत नाश्ता करके दीदी के यहां से हम चल पड़े थे और टैक्सी हमें मिलने के बाद का फी टाइम लगाया उसने भरने में और अभ यहां से अगर पैदल जाए तो लगवाई घंटा लग जाएगा लेकिन हमें आज शाम को यह निकल ला है मुरदबाद तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि थोड़ा टाइम बचा ले और हमें केंची धाम के दर्शन भी करने तो वहां टाइम जरूर ज्यादा लगेगा क्योंकि क आल केंची धाम में भीड़ बहुत ज्यादा थी आज देखते हैं कितनी भीड़ रहती है तो इस टेक्सी वाले ने हमें थोड़ी सी दूरी पर उतार दिया यहां से आगे नहीं जाने दे रहे हैं टेक्सी और इतना सुन्दर नजारा था रास्ते का मैंने आपको दिखाया देवदार के वरक्ष बहुत ज्यादा सुन्दर लग रहे हैं मैंने पहली बार देखे हैं मंदर यहां से थोड़ी दूरह है और यह जो आपको सब दिखाई दे रहे हैं सब देवदार के पैड़े हैं और रास्ते में भी यह देवदार के पैड़ों की छाय में मतल़ इतनी शान्ती लग रही थी और देवदार के वरक्ष सिर्फ यहीं पर मिलते हैं जागे शड़े मिलते हैं यह सीध्य और बहुत अलग तरीके के पेड़ा है अब हम चलते हैं मंदिर और यह है मंदिर और ऐसे ही यह 108 मंदिर है अभी हम अंदर जाएंगे जैसे देवदार के व्रक्ष यह हैं ऐसा कोई व्रक्ष नहीं है इनको मतलब शिव पारवती के रूप में माना जाता है क्योंकि यह दोनों जॉइंड हैं नीचे से मिले हुए और उपर से अलग हैं और इतना बड़ा देवदार का व्रक्ष है यह लग भग पता नहीं अंदा के करना चाहें तो शायद पकड़ पाएं इतना मोठा व्रक्ष यहां पर लिखा भी है दौर का व्रक्ष रूपी भगवान शिव एवं मा पारवती तो यह भगवान शिव और मा पारवती का ही रूप है तो जागेश्वर जी के दर्शन हमने कर ली है और मैंने आपको दिखाया यह वाला व्रक्ष जो शिव और पारवती के रूप में यहां विराजमान है और यहां पर ऐसे ऐसे 108 मंदिर है छोटे बड़े इन सब के अंदर शिवलिंग विराजमान है जैसे कि यह छोटा मंदि लोग अनुस्ठान करवा रहे हैं और बंदर तो बंदरों का प्रकूप तो हर जगा है वह में मंदिर जो मैंने आपको दिखाया था तो यहां जो पारवती जी विराजमान है वह उनका श्रंगार जो किया जाता है एक पुरुष पंड़जी हैं उनके द्वारा किया जाता ह लेकिन वह आँखों पर पट्टी बांद कर और हाथ पर कपड़ा बांद कर तब श्रंगार करते हैं क्योंकि पुरुष होके वह माता जी को छूते नहीं है और बिलकुल अच्छा एक्टम मतलब एक्कुरेट से श्रंगार होता है उनका और हमने यहां पंड़जी से पूच ये अंहां अगे और यहां पर एक कुबेट जी का मंदिर है वह कुबक जीका मंदिर हम देख करके आएंगे यह यहां का व्यूव यह चारों तरफ में मंदिर के चारों तरफ के चारों थिरसी चोटे-चोटे इस कि मंदिरों और हैं Governor कि और यह जो मंदिर है इसमें शिवलिंग राजमान है और एक सोने की मतलब किसी धातू की है शायद सोना या पीतल की हो एक मूर्ती है जिसके हाथ में दिया है वो दिया ऐसा कहा जाता है कि जब कल्यूक शुरू हुआ था तब उनके सिर से उंचे थे हाथ और वो धीरे-धीरे म हाथ बिल्कुल निशा जाएंगे तो यह भी एक मानने आता है अब हम चलते हैं कुबेर महराजी के दर्शन करने के लिए यह है कुबेर जी का मंदिर और सबकी सनरचना मंदिरों की सेम है यहाँ पर जितने भी मंदिर है यहां भी और वो जो में मंदिर भी थे वो भी सब इ करेंगे तभी शाम को निकल पाएंगे वहना निकल निपाएंगे तो अब हम नाश्ता करके यहां से निकलते हैं तो कि भूग लग रही है बहुत तेज बज़ गए लगवग ज्यारा है यह यह आहिए हमें टैक्सी मिल रही थी लेकिन टैक्सी लागा थी टाइंग सब्सक्राइब कर दो हमने एक यह नही हमने सवारी दूलिए कि यहां हमें पोच रहा है जल्ली जड़ा यहाद के लिए हमारी सावारी इस तुछ क्लो मिर गे लिए बस यह तो कॉमफर्टेबल नहीं है विलकुल भी लेकिन मज़ा होते हैं यह देखिए लोगों के रियक्शन हमारा सफर समात होता है इस राइड़ तो इन्हों ने यहां थे थी क्लो मेंटर का छोड़ा भी हां से देखिए लेकिन सच में बड़ा ही मजा आया ऐसी राइड तो मिलती भी नहीं आप अब यहां अधर टेक्सी लेते हैं चलते हैं अल्मोडा तो दर्शन वगयार सब हो गए है हमें कैंची दहाम की करने तो टेक्सी हमें मिलगे लोटा के लिए अब देखते हैं किते दिर में पहुंचा देते हैं है और इसके बाद आगे के अपना प्रॉग्राम देखेंगे कि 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 कि